नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू कुमार Education Guruji में आपका स्वागत करता हूं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे मार्च 2020 के most important Haryana current affair की। और फ्रेंड, इससे पहले हमने पिछले तीन महीने, छः महीने और बारह महीने का हरियाणा करंट अफेयर बना रखा है। अगर आप उसकी pdf file चाहते हैं तो हमने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये सभी करंट अफेयर हमने पूरी डिटेल में समझाए हैं। तो चलिए फिर आज का टॉपिक शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, हरियाणा में कोरोना वायरस को महामारी घोषित करने वाला कौन सा राज्य बना है? तो बताइए, हरियाणा कौन सा राज्य बना है कोरोना वायरस को महामारी घोषित करने वाला? तो फ्रेंड, इसका आंसर आ जाएगा ए, यानी पहला। देखो, जो कोरोना वायरस है इसका नाम क्या है? सी ओ वी I D उन्नीस। ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि कोरोना वायरस का नाम क्या है, तो आपको ये ध्यान में रखना है। इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, कोविड उन्नीस, जैसे रामनाथ कोविंद है ना, कोविंद। और एक क्वेश्चन और बनता है इससे कि इसे किस अधिनियम के तहत महामारी घोषित किया गया? तो ये किया गया उन्नीस सौ सत्तानवे की धारा दो, तीन और चार के तहत। और बात करें कोरोना वायरस के हेल्पलाइन नंबर की, जिले की बात करें तो जिले का नंबर है एक सौ आठ। अगर बात करें राज्य स्तर पर तो हेल्पलाइन नंबर है पिचासी पाँच सौ अट्ठासी तिरानवे नौ सौ ग्यारह। और ये सारी डिटेल मैंने यहाँ पे दे दी है, आप देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, और इसकी pdf file का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसे डाउनलोड कर लेना। तो फ्रेंड, हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से हरियाणा में राज्यसभा के चुनाव के लिए प्रत्याशी कौन बना है? तो बताइए इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर आ जाएगा फ्रेंड ये सभी। आंसर क्या होगा? डी। देखो, हरियाणा में ना दो तो होंगे सामान्य राज्यसभा चुनाव और एक होगा उपचुनाव। जो उपचुनाव है ये किसके लिए होगा? जो वीरेंद्र सिंह थे ना, इन्होंने इस्तीफा दे दिया था, इसलिए यहाँ पे तो होगा उपचुनाव और इन दो सीटों के लिए होंगे सामान्य चुनाव। और ये दो सीटें किसकी हैं? एक सीट तो है कुमारी सैलजा की और दूसरी सीट है रामकुमार कश्यप की। ठीक है, इनका कार्यकाल नौ अप्रैल को पूरा हो रहा है, इसलिए इनके तो होंगे सामान्य चुनाव। और जो वीरेंद्र सिंह की सीट है, क्योंकि इन्होंने इस्तीफा दिया है, तो यहाँ पर दोबारा क्या होते हैं? उपचुनाव। ठीक है फ्रेंड, टोटल होंगे तीन सीटों पे, तो उनके लिए तीन उम्मीदवार कौन से हैं? दीपेंद्र सिंह हुड्डा, दुष्यंत कुमार गौतम और तीसरा है रामचंद्र जांगड़ा। ये नया नहीं आएगा क्या? रामचंद्र जांगड़ा। तो आंसर क्या हो गया? डी। तीन सीटों के तो नाम ये हो गए और बच गई दो सीटें, क्योंकि हरियाणा में कुल पांच सीटें हैं राज्यसभा की। तो उन दो सीटों पे इस समय कौन है? एक सीट पे तो है सुभाष चंद्रा जो कि है निर्दलीय, और एक सीट पे है देवेंद्र पॉल वत्स जो कि है बीजेपी की। तो फ्रेंड आ गया आपको समझ में। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहाँ रखने के लिए टाइटेनियम धातु पर उत्कीर्ण पवित्र गीता की एक विशेष कृति प्रदान की है? तो फ्रेंड इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा कुरुक्षेत्र। आंसर क्या हो गया? ए। अब इसे समझो थोड़ा। जो रामनाथ कोविंद है ना, इन्होंने दिल्ली में हरियाणा के परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा और स्वामी ज्ञान आनंद महाराज को क्या दी? टाइटेनियम धातु पर लिखी हुई गीता, और इसको गीता स्थली कुरुक्षेत्र में रखने के लिए कहा। तो हमारा क्वेश्चन क्या बन गया? ये कहाँ पर रखी जाएगी? क्या टाइटेनियम धातु पर लिखी हुई गीता ये रखी जाएगी कुरुक्षेत्र में। आपको कुरुक्षेत्र याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, 25 से 27 मार्च तक किसान महोत्सव हरियाणा में कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये कहाँ पे किया जाएगा? तो फ्रेंड ये किया जाएगा रोहतक में। आंसर क्या हो गया? सी। अब देखो बात आई है किसान महोत्सव की, यानी कृषि से संबंधित क्वेश्चन आया है, तो हमें पता होना चाहिए कि हरियाणा के कृषि या किसान मंत्री कौन है। ये हैं जेपी दलाल। कौन? जेपी दलाल यानी जयप्रकाश दलाल। अब मैंने बात बताई है हरियाणा की, हरियाणा के कृषि मंत्री हैं जेपी दलाल। अगर बात करें भारत के तो ये है नरेंद्र सिंह तोमर। कौन? नरेंद्र सिंह तोमर, यहाँ पर मैंने लिख भी दिया है। और हरियाणा के मुख्यमंत्री पता ही है कौन है? मनोहर लाल खट्टर। अगला क्वेश्चन है, महिला दिवस पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड से सम्मानित किसे किया? तो ये किसे किया? तो ये किया सुजाता को। आंसर क्या होगा? डी। अब देखो यहाँ से कई क्वेश्चन बनते हैं। ये अवार्ड कब दिया गया? ये दिया गया 8 मार्च को। इस दिन क्या था? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। क्या था? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। और जो सुजाता है ये कहाँ से हैं? ये गुरुग्राम में साउथ सिटी वन से। कहाँ से? गुरुग्राम में साउथ सिटी वन से। आप बस ये याद रख लीजिएगा कहाँ से हैं, गुरुग्राम से। और ये क्या काम करती हैं? लद्दाख में सरकारी स्कूलों में शिक्षा और जीवन सुधारने का काम। और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, जो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है ये हरियाणा में राज्य स्तर पर कहाँ पे मनाया गया? ये भी मनाया गया गुरुग्राम में। कहाँ पे? गुरुग्राम में। ये भी क्वेश्चन बन जाता है। और इसका उद्घाटन किसने किया? मनोहर लाल खट्टर ने, जो कि हमारे चीफ मिनिस्टर। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट वर्ल्ड कप में फाइनल खेलने वाली सबसे युवा खिलाड़ी कौन बनी है? तो बताइए ये कौन बनी है? तो फ्रेंड ये बन गई है शेफाली वर्मा। आंसर क्या हो गया? ए। इस समय तो बन गई है शेफाली वर्मा सबसे युवा खिलाड़ी। तो इससे पहले कौन थी? ये भी एग्जाम में आ सकता है। तो इससे पहले थी वेस्ट इंडीज़ की महिला खिलाड़ी जिसका नाम था सकाना क्विंटाइन। क्या? क्विंटाइन, जिन्होंने 2013 में वर्ल्ड कप में फाइनल खेला था। उस समय थी ये 17 साल और 45 दिन की। अगर बात करें जो शेफाली वर्मा है ये कितने साल की थी? तो फ्रेंड ये थी 16 साल और 40 दिन की। अब बात कर लेते हैं शेफाली वर्मा की। तो शेफाली वर्मा का जन्म हुआ 28 जनवरी 2004 को। और इन्होंने पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला 24 सितंबर 2019 को। किसके खिलाफ? साउथ अफ्रीका के खिलाफ। ये भी आपको ध्यान में रखना है। और ये क्या है? राइट हैंड वेस्ट वुमेन, ठीक है, यानी ये बैटिंग करती है। होगा क्लियर आपको इतना? और इसके अलावा जो शेफाली वर्मा है, इससे क्या क्वेश्चन बन सकता है? ये सबसे कम उम्र की मैन ऑफ the match प्राप्त करने वाली खिलाड़ी बन गई हैं। और इसके अलावा वुमेन क्रिकेट के टी ट्वेंटी मैचों की रैंकिंग में ये कौन से नंबर पे हैं? पहले नंबर पे। और इसके अलावा शेफाली वर्मा से क्वेश्चन ये आ सकता है कि कहाँ से हैं, तो ये हैं हरियाणा के रोहतक से। तो फ्रेंड अगला क्वेश्चन है, तीन दिवसीय अस्तल बोर मठ मेला कहाँ आयोजित किया गया? तो ये कहाँ पे किया गया? तो फ्रेंड ये किया गया रोहतक में। आंसर क्या हो गया? सी। तो ये हर साल कहाँ पे किया जाता है? अस्तल भोर में। अस्तल भोर पड़ता है रोहतक में। और ये मेला किसकी स्मृति में मनाया जाता है? शिरोमणि बाबा मस्तनाथ की स्मृति में। इस बार ये दो से लेकर चार मार्च तक चला। ठीक है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर इंदिरा गांधी महिला शक्ति अवार्ड से सम्मानित किसे किया गया? तो ये किसे किया गया? तो फ्रेंड ये किया गया अलका गर्ग को। आंसर क्या हो गया? ए। और इसके अलावा जो कमलेश ढांडा है, ये हमारी महिला एवं बाल विकास मंत्री शेफाली वर्मा अभी मैंने बताया है, ये कहाँ से हैं? रोहतक से। और ये है क्रिकेटर। और बात करें अलका गर्ग की, ये कहाँ से हैं? छछरौली गांव से, जो कि पड़ता है यमुनानगर में। और इनको राज्य स्तरीय इंदिरा गांधी पुरस्कार के लिए एक पॉइंट पाँच यानी डेढ़ लाख रुपए की राशि मिली है। और इसके साथ साथ मैंने अभी बताया भी था, जो ये कार्यक्रम है ये कहाँ पे आयोजित किया गया? गुरुग्राम में। कब? आठ मार्च को। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में राज्य स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कहाँ आयोजित किया गया? तो ये कहाँ पे किया गया? तो फ्रेंड ये किया गया गुरुग्राम में। आंसर क्या होगा? बी। और इसका उद्घाटन किया हमारे चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर ने। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का थीम था ईच फॉर इक्वल। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा कला परिषद का मुख्यालय चंडीगढ़ से कहाँ शिफ्ट किया गया? तो कहाँ पे किया गया है? ये किया गया फ्रेंड कुरुक्षेत्र में। आंसर क्या होगा? बी। यानी हरियाणा कला परिषद का मुख्यालय पहले चंडीगढ़ में होता था, लेकिन अब एक मार्च को ये शिफ्ट करके कहाँ पे कर दिया? कुरुक्षेत्र में। और इसका उद्घाटन किया मनोहर लाल खट्टर ने, जो कि है हमारे सीएम। इसके साथ साथ एक है मल्टी आर्ट कल्चर सेंटर, इसका नाम भी बदलकर क्या रख दिया गया है? कलाकृति भवन। क्या? कलाकृति भवन। अगला क्वेश्चन है, सैंतीसवीं राज्य स्तरीय पशुधन प्रदर्शनी कहाँ आयोजित की गई? तो ये कहाँ पे की गई फ्रेंड? ये की गई है करनाल में। आंसर क्या हो गया? ए। अब देखो जो ये प्रदर्शनी है ये कहाँ पे की गई? ये की गई है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान में, जो कि पड़ता है करनाल में, और इसको कहते हैं एन डी आर आई, जिसकी फुल फॉर्म होती है नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट। अब इसे समझो, यहाँ से भी क्वेश्चन आता है। देखो इसकी स्थापना हुई थी 1923 में, कहाँ पे? बेंगलोर में। लेकिन 1955 में क्या हुआ, इसको स्थानांतरित कर दिया कहाँ पे? करनाल में। इसीलिए एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि करनाल में इसकी स्थापना कब हुई? 1955 में। ठीक है फ्रेंड, और इसको यूनिवर्सिटी बना दिया उन्नीस सौ नवासी में। हरियाणा में कोरोना वायरस के कारण जिलों को लॉकडाउन करना कब शुरू किया गया? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा 23 मार्च। देखो 22 मार्च को था जनता कर्फ्यू, और जनता कर्फ्यू खत्म होते ही क्या लगा दिया? लॉकडाउन हरियाणा में। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में सबसे पहले कितने जिलों को लॉकडाउन किया गया? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा सी। आंसर क्या हो गया? 7 जिले। ठीक है फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में सबसे पहले किन 7 जिलों को लॉकडाउन किया गया? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा ए और बी दोनों। आंसर क्या होगा? डी। यानी जो 7 जिले सबसे पहले लॉकडाउन किए गए थे हरियाणा में वो कौन कौन से हैं? नंबर 1 तो गुरुग्राम, एक फरीदाबाद, सोनीपत, पानीपत, झज्जर, रोहतक और पंचकुला, ये 7 जिले हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरियाणा के 22 के 22 जिलों को लॉकडाउन कब किया गया? तो फ्रेंड बताइए ये कब किया गया? तो ये किया गया 24 मार्च को। देखो 23 मार्च को रात को घोषणा की गई थी कि 24 मार्च शुरू होते ही सभी जिले लॉकडाउन हो जाएंगे, तो इसलिए इसका आंसर क्या आ गया? 24 मार्च। देखो 7 जिलों को तो किया गया 23 मार्च को और पूरे 22 के 22 जिलों को किया गया 24 मार्च को। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में पहला कोरोना का मरीज किस जिले में मिला? तो ये कौन से जिले में मिला? ये मिला गुरुग्राम में। आंसर क्या हो गया? सी। और ये थी एक 29 साल की महिला। अगला क्वेश्चन है, कोरोना पीड़ितों के इलाज के लिए सरकार ने किस फंड की स्थापना की है? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा कोरोना रिलीफ फंड। आंसर क्या हो गया? बी। यानी इसमें जितना भी फंड आएगा, यानी पैसे आएंगे, उनसे क्या होगा? कोरोना के मरीजों का इलाज किया जाएगा। इसके अंदर हमारे मुख्यमंत्री ने 5 लाख रुपए की राशि डाली है और जितने भी विधायक हैं वो अपना 1 महीने का वेतन देंगे। अगर आप भी इस कोरोना रिलीफ फंड में कुछ पैसे देना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, ये खाता नंबर है और ये है आईएफएससी कोड, आप चाहे तो इसमें राशि जमा करवा सकते हैं। और ये खाता एसबीआई बैंक का है जो कि पड़ता है पंचकुला के सेक्टर 10 में। अगला क्वेश्चन है, लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर कौन सी धारा के तहत कार्रवाई की जाएगी? तो बताइए इसका आंसर क्या आएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा ए, 188 धारा के तहत। इसमें क्या होगा, जो लॉकडाउन का उल्लंघन करेगा उसे 6 महीने की सज़ा या 1000 रुपये का जुर्माना या फिर ये दोनों दिए जा सकते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं जो लॉकडाउन है उसके अंदर ये चीज़ें खुली रहेंगी। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। वैसे मैं नॉर्मल भाषा में बताऊं, मेडिकल खुले रहेंगे, जो परचून की दुकानें होती हैं किराना वाली यानी जनरल स्टोर, ये खुली रहेंगी, दूध की डायरी खुली रहेंगी, ठीक है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है, लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर कितने महीने की सज़ा का प्रावधान है? तो बताइए इसका आंसर क्या होएगा? तो फ्रेंड इसका आंसर आ जाएगा 6 महीने। आंसर क्या हो गया? ए। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने कोरोना को किस अधिनियम के तहत महामारी घोषित किया? तो आंसर क्या आएगा इसका? इसका आंसर आ जाएगा अठारह सौ सतानवे। आंसर क्या होगा? बी। अठारह सौ सतानवे की धारा 2, 3 और 4 के तहत कोरोना वायरस को क्या घोषित किया? महामारी। जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो ये 3 नंबर, अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। देखो सेंटर के लिए नंबर है ये वाला, अगर आप हरियाणा राज्य से हैं तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, फिर इस पे। देखो ये तो है ज़िले के अनुसार, जैसे आप जींद में हैं तो जींद की जींद में इस पे कॉल कर सकते हैं, और ये है राज्य स्तर पर, ये है जिला स्तर पर। वैसे आप किसी भी नंबर पर कॉल कर सकते हैं। और कोरोना वायरस का नाम क्या है? covid 19। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में कोरोना वायरस हेल्पलाइन नंबर क्या है? तो बताइए ये क्या है? तो फ्रेंड ये है डी। आंसर क्या हो गया? ए और बी दोनों। देखो राज्य स्तर पर तो यही नंबर है पिचासी पाँच सौ अठासी तिरानवे नौ सौ ग्यारह, जिला स्तर पर 108 पर भी कॉल कर सकते हैं। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में बेस्ट विलेज के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो ये किसे किया गया? तो फ्रेंड ये किया गया बाला देवी को। आंसर क्या हो गया? ए। देखो जो बाला देवी है ये कौन है? कैथल में एक गांव है मुंदड़ी, क्या मुंदड़ी, वहाँ की है सरपंच। इनको सम्मानित किया गया है बेस्ट विलेज के अवार्ड से। अब ये तो बात होगी व्यक्ति की, अगर बात आती गांव की तो आंसर आ जाता मुंदड़ी गांव, और ये पड़ता है कैथल में। क्यों सम्मानित किया गया? क्योंकि यहाँ का लिंग अनुपात कितना हो गया है? 1781, यानी 1000 लड़कों पे कितनी लड़कियां इस गांव में? 1781। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा प्रदेश में रेड क्रॉस सोसाइटी की वाइस चेयरपर्सन किसे बनाया गया? तो फ्रेंड ये किसे बनाया गया?
ये बनाया गया है सुषमा गुप्ता को। आंसर क्या हो गया? सी। और हमारा अगला क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र में जैविक खेती या प्राकृतिक खेती प्रशिक्षण का उद्घाटन किसने किया? तो फ्रेंड ये किसने किया? ये किया उपरोक्त सभी। आंसर क्या होगा? डी, जेपी दलाल ने, जो कि हमारे कृषि मंत्री, मनोहर लाल खट्टर ये हमारे मुख्यमंत्री यानी हरियाणा के मुख्यमंत्री, और जो आचार्य देवव्रत हैं ये हैं गुजरात के राज्यपाल। ठीक है, इन तीनों ने मिलकर किया उद्घाटन। और जो प्राकृतिक खेती प्रशिक्षण है ये कहाँ पे है? गुरुकुल क्षेत्र में। और इस पे लागत कितनी आई है? दो करोड़ ग्यारह लाख रुपए। और फ्रेंड अगर आप हरियाणा के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए हमने कुछ नोट्स तैयार कर रखे हैं जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं।